नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल के Oxiinc digital era में मैं एम आई भूषण आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो मैं वीडियो लेकर के आया हूं उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कहां क्या मिसकैलकुलेशन थी। दोस्तों सबसे पहली बात कि आप लोगों से मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि पूरे वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। पिछले वीडियो को आपने देखा, आपने लाइक किया, शेयर किया, जो भी किया, वो वीडियो वहां तक पहुंच चुका था जहां तक जाना चाहिए था। आज इस वीडियो को भी आप लोग कंप्लीट वॉच कीजिए। उस वीडियो को जहां पहुंचना चाहिए था वहां पहुंचने से एक फायदा हुआ कि जो लोग को अब तक Oxiinc को लेकर के कंफ्यूजन थी, आज मैं आपको सारा कंफ्यूजन दूर करने वाला हूं। मेरी बात mister Naveen sir, all India marketing head जो हैं, उनसे हुई, हमारे रिस्पेक्टेड अनिल सर से हमारी बात हुई। तो यहां से जो बात हुई और जो मैंने Oxiinc को समझा उसके बेसिस पर एक चीज के लिए मैं माफी चाहता हूं आप लोगों से। जो पिछले वीडियो में मैंने बताया कि माइनस में चला गया था, मैंने दो तीन पॉइंट को उठाया था, आपने पिछले वीडियो देखा था तो उसमें देखा होगा कि जो ज़्यादा माइनस में हो गया था उसको लेकर के मैंने बात उठाया था, तो उसके रिगार्डिंग मैं माफ़ी चाहता हूं। देखिए ये जो माइनस में चला गया था ना, किसी भी कंपनी का जो पेमेंट होता है वो बल्क के थ्रू होता है और इसके बाद जो कैलकुलेशन होता है वो कौन सिस्टम पे डिपेंड करता है। मैंने जो समझा नवीन सर से, कौन सिस्टम के अंतर्गत होता क्या है कि कभी-कभी आपके अकाउंट पे जब वर्किंग प्रोसेस में हो तो वो आपको बहुत ज़्यादा भी दिखा सकता है, बहुत कम भी दिखा सकता है। और यही हुआ था कि जो कैलकुलेशन के अनुसार से जितना कटना चाहिए था लॉकडाउन के दरमियान, वो ना डिडक्ट होकर के कुछ ज़्यादा ही दिखा रहा था। तो वो चीज़ें सबका अकाउंट आप एक बार फिर से चेक कीजिए, आपके अकाउंट पे आ गया होगा, नहीं तो आप रिफ्रेश कीजिए, आपका वापस उतना मिल चुका होगा। ठीक है, उतना ही आपको माइनस हुआ है जो लॉकडाउन में आपने डिजिटल टास्क से अर्न किया था। तो चलिए आज मैं आपको सारा कुछ बताने जा रहा हूं। सबसे पहली बात ये, यहां पे मैंने थंबनेल जो बनाया है 32 वीक्स का क्या कांसेप्ट है, Oxiinc हमेशा से आपके साथ खड़ी है और खड़ी रहेगी, क्यों, इस टॉपिक पे भी बात मैं करूंगा और क्यों हुआ था माइनस ये भी मैं बात करूंगा। ये चीज तो मैंने बात कर ली। देखिए Oxiinc आपके साथ कल भी खड़ी थी, आज भी खड़ी है और आगे भी खड़ी रहेगी। बस इतना याद रखिएगा कि उस वीडियो से आपको एक चीज फायदा मिला कि अब तक आपको जो अपलाइन जो थे ना वो सिर्फ कॉपी पेस्ट करते जा रहे थे, Oxiinc को किसी ने समझा ही नहीं और ना समझाने का प्रयास किया। सिर्फ आपने क्या समझा, Oxiinc को एक स्कीम समझा, ठीक है, जबकि Oxiinc is a not a scheme, it is a business policy. ये बहुत बड़ा बिजनेस मॉडल पे काम कर रही है।
Oxiinc किसी का एक रुपया आज तक ना ली है और ना लेगी, बस इतना याद रखिएगा। जो मैंने समझा आज मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं और आगे भी अपने चैनल के माध्यम से आपको ये चीजें जरूर समझाता रहूंगा कि Oxiinc के अंदर क्या नया अपडेट आने वाला है। अगर सबसे बड़ा पॉइंट क्या बनता है, आप लोग का जो पे आउट लगा हुआ है कि कब तक पे आउट आएगा, तो इसके लिए आप लोग निश्चिंत रहिए, आपका 1 नवंबर से लेकर के 7 नवंबर के बीच लगभग सबका पेमेंट आ जाएगा। लगभग नहीं, सबका पेमेंट क्लियर हो जाएगा। जिन्होंने विड्रॉल लगा रखा है उनका पेमेंट क्लियर हो जाएगा। तो पेमेंट के रिगार्डिंग जो लोग भी निगेटिव थे कि कंपनी भाग रही है, कंपनी छोड़ रही है, कंपनी जा रही है, ऐसा कुछ नहीं है। कंपनी आपको बहुत ऊपर तक ले जाने वाली है, ठीक है, बहुत आगे तक ले जाने वाली है। आप सिर्फ कंपनी के साथ बने रहिए। मुझे पता है कि कंपनी के ऐसा डिसीजन लेने से बहुत सारे लोग निगेटिव हुए हैं, तो उसमें कोई निगेटिव होने की जरूरत नहीं है। कंपनी ने किया क्या है, सिर्फ डेट को एक्सटेंड किया है, ठीक है, और कुछ नहीं किया है। तो चलिए क्या है वो सब कुछ बताऊंगा। सबसे पहले मैं यहां चलता हूं। देखिए, पहली बात तो ये कि जो कंपनी अब आपको देने जा रही है गुडविल एक्सटेंशन 23 मार्च 2020 से लेकर 30 अगस्त 2020 तक का, और उसका टाइम का डिजिटल टास्क कंपनी रिमूव करेगी जो आपको लॉकडाउन में मिला है। तो देखिए, सिर्फ उतना ही है 23 मार्च 2020 से 30 अगस्त 2020 तक का जो डिजिटल टास्क से आया था, सिर्फ वही टास्क को रिमूव किया गया है। बाकी रिमूव क्या किया गया, उसके बदले आपको एक्सटेंशन मिला है, ठीक है। एक्सटेंशन कैसे मिला वो देखिए। सपोज कीजिए कि किसी का एक्सपायरी डेट जो था वो जनवरी में था, तो जिनका एक्सपायरी जनवरी में था तो जनवरी तक ही आप बेनिफिट लेते हैं ना टास्क के पैसा का, तो उसी को आपको अगर मई तक पहुंचा दिया गया, तो अभी नवंबर चल रहा, अक्टूबर चल रहा है, नवंबर दिसंबर जनवरी, ठीक है, जनवरी 3 महीना, और इसके बाद अब देखिए जनवरी तक खत्म था तो जनवरी से जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, 4 महीना, तो उधर एक्सटेंड कर दिया गया है। तो कंपनी आज तक ना किसी का 1 रुपया ली है और ना लेगी, बस इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। कंपनी का जो कहना है कि प्राण जाई पर वचन ना जाई, वो बिल्कुल सच है। मैंने Oxiinc को पूरे ढंग से समझा है, बहुत अच्छे से समझा आज, ठीक है, और समझने के बाद ही मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। देखिए मिसकैलकुलेशन कहां पे थी, देखिए इस वीक में कितना होता है, 1 2 3 4, 4 होता है। इसके बाद मई में कितने होते हैं, अप्रैल के बाद मई में 1 2 3 4, यहां भी 4 होते हैं। मई के बाद जून में 5 हो जाते हैं, फिर जुलाई में, जुलाई में आपको 4 हो जाते हैं, इसके बाद अगस्त में 5 हो जाते हैं, ठीक है। तो अब देखिए करना क्या था वो देखिए कि कैसे मिसकैलकुलेशन है, बस एक चीज ध्यान में रखिएगा, मिसकैलकुलेशन कैसे है मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। देखिए 22 वीक होता है ना, पेन ले लो, 22 वीक होता है, तो 22 वीक में 605 रुपया ही आपके अकाउंट पे विड्रॉल होता था ना, तो उसको जब कैलकुलेट कीजिएगा तो 13,310 रुपया इतना ही आपको रिमूव किया गया है और इसके बदले में आपको उतना का टास्क आपके एक्सपायरी डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। बस कंपनी थोड़ा सा आपसे सपोर्ट मांगी है कि लॉकडाउन जैसी स्थिति में बहुत बड़ी-बड़ी कंपनियों का बुरा हाल रहा है, तो आप लोग मेरे ई पैनलिस्ट, आप लोग इस कंपनी का, अ, कंपनी को थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, बस इतना ही मांगा है कंपनियां ने आपसे। अब दूसरा कंसेप्ट पे हम चलते हैं। देखिए ये चीज मैंने बताया, अब मैं क्यों बोल रहा हूं कि कंपनी आपके साथ हमेशा से खड़ी थी, खड़ी है और खड़ी रहेगी, इस टॉपिक के ऊपर हम बात करते हैं। चलिए मैं बताता हूं। देखिए सबसे पहली बात की मैं, मैंने मिस्टर अनिल सर से, रिस्पेक्टेड अनिल सर से जो मैंने समझा उसको मैं अब आपको समझा रहा हूं। गलती आपकी नहीं है, गलती आपकी जरिक सा भी नहीं है। आपके सीनियर ने क्या किया है, आपके साथ कॉपी पेस्ट किया है। जितना उन्होंने समझा उससे भी कम आपको समझा दिया, तो आप वही समझेंगे ना। लेकिन आप एक भरोसेमंद चैनल से जुड़े हुए हैं, आपको यहां से सब कुछ समझने को मिलेगा। देखिए आप 14,300 में आपको मिल क्या रहा है, देखिए यही अमाउंट है ना, 14,300। 14,300 में आपको कंपनी दे रही है एक इंटरनेशनल बिजनेस, एक इंटरनेशनल बिजनेस। दूसरा दे रही है विथ नॉमिनी पॉलिसी और विथ एग्जिट पॉलिसी। कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जो इंटरनेशनल बिजनेस के साथ नॉमिनी फैसिलिटी और नॉमिनी फैसिलिटी के साथ एग्जिट पॉलिसी दे। Oxiinc रियल पूछिए ना, सच पूछिए तो Oxiinc is a not a scheme, Oxiinc is a business policy, business model. ये बिजनेस मॉडल के ऊपर काम कर रही है, ठीक है। तो इस चीज को आप समझने का प्रयास कीजिए। Oxiinc ने ना आज तक किसी से कुछ लिया है, बल्कि देने का काम किया है। एक रुपया किसी से लिया नहीं है, देने का काम किया है। अब हम चलते हैं 32 वीक्स के कंसेप्ट पे। देखिए यहां पे था 32 वीक्स के कंसेप्ट पे, ठीक है। 32 वीक्स का क्या है कंसेप्ट, इसको मैं आपको समझाने का प्रयास करता हूं। देखिए 32 वीक्स का कंसेप्ट में क्या है कि आपको राइट और जो एक लेफ्ट और एक राइट लगाना है, उससे पहले आपको मैं 32 वीक्स का कंसेप्ट समझाता हूं कि क्या आपको मिल रहा है 32 वीक्स में। सबसे पहली बात कि अगर आप 32 वीक्स के लिए आते हैं तो आप इस चीज को ध्यान में रखिएगा कि 605 रुपये के हिसाब से आपको क्रेडिट होता है अकाउंट में, कितना हो जाता है, उन्नीस हजार, उन्नीस हजार तीन सौ साठ रुपया होता है ना, कैलकुलेट कर लीजिएगा।
उन्नीस हजार तीन सौ साठ रुपया, चौदह हजार रुपये के साथ भी अगर आप बत्तीस वीक के लिए भी आते हैं तो उनतीस हजार तीन सौ साठ रुपया आपका। प्लस एक चीज और याद रखिएगा, जो टेन परसेंट दो सौ बयालीस रुपये के हिसाब से आपके अकाउंट पे जाता है, कितना, दो सौ बयालीस गुने आठ वीक, क्योंकि बत्तीस वीक में, सॉरी आठ मंथ, बत्तीस वीक में आठ मंथ होता है ना, तो आठ मंथ से कैलकुलेट कीजिएगा तो ये हो जाएगा उन्नीस सौ छत्तीस रुपया। और उन्नीस सौ छत्तीस, एक मिनट ध्यान से देखिएगा, उन्नीस सौ कितना, सिक्स जीरो, और प्लस आपको उन्नीस सौ छत्तीस, इतना अगर आप जोड़ देते हैं तो आपको मिलता है इक्कीस हजार दो सौ छियानवे रुपया। अब मुझे बताइए, आप बिजनेस पे आए हैं चौदह हजार तीन सौ रुपया से, लेकिन आपको मिल कितना रहा है, इक्कीस हजार दो सौ छियानवे रुपया। तो कहीं से कंपनी आपका एक रुपया का नुकसान नहीं करेगी। प्लस आपको एक बिजनेस मॉडल दी, बिजनेस मॉडल क्या दी, देखिए जो ये कैलकुलेशन मैंने किया इक्कीस हजार दो सौ नौ रुपया, according to L I C, according to mutual fund, according to किसी भी स्कैम को देख लीजिए, इतना ज्यादा रेवेन्यू कहीं नहीं मिलेगा Oxiinc को छोड़ करके। इसके बाद दूसरा चीज और देखिए, सपोज कीजिए ये राइट लेफ्ट का जो कंसेप्ट है वो आपके लिए सही है। यहां पे सपोज कीजिए आप हो, अगर आपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए एक राइट और एक लेफ्ट लिया तो आपको भी तो यहां से ten percent direct income, ten percent direct income और इन दोनों का बाइनरी मैचिंग आया ना। इसके बाद ये भी अपने बिजनेस को आगे बढ़ाएंगे तो बूंद बूंद से तालाब भरता है दोस्तों। इसी तरीके से आपका इनकम तो बढ़ेगा, साथ साथ कंपनी भी आगे बढ़ती चली जाएगी। तो इस मॉडल के ऊपर काम कर रही है कंपनी, और ये चीजें मैंने रिस्पेक्टेड अनिल सर से बहुत अच्छे से इस कंसेप्ट को समझा है। तो Oxiinc कल भी आपके साथ खड़ी थी और Oxiinc आज भी आपके साथ खड़ी है, बशर्ते कुछ लोग Oxiinc को स्कीम समझ के रखे हैं कि चौदह हजार तीन सौ डालो और बावन वीक में अट्ठाईस हजार समथिंग पालो। तो इस कंसेप्ट पे काम करना बंद कीजिए और बस बिजनेस को प्रमोट करना स्टार्ट कीजिए। यहां से आपको मैं एक चीज और बताता हूं, देखिए एक चीज और मैं बताता हूं, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। देखिए यहां पे, यहां पे एक चीज और मैं बताता हूं, क्यों कह रहा हूं कि Oxiinc आपके साथ खड़ी है। आप एक चीज को समझिए कि लॉकडाउन जैसे परिस्थिति में भी अगर आपके साथ Oxiinc खड़ी है तो ये बहुत बड़ी बात है। बहुत बड़ी बड़ी कंपनियों का दिवालिया निकल चुका है, लेकिन फिर भी Oxiinc आपके साथ खड़ी है। हम शुक्रगुजार हैं मिस्टर शक्ति सर का, सीएमडी सर का, कि उन्होंने ना जाने कितने लोगों को Oxiinc के माध्यम से एक बहुत बड़ा रोजगार देने का प्रयास किया है। क्या यह सच नहीं है कि Oxiinc के अंदर बहुत सारे लोगों का घर संवर गया?
बहुत सारे लोगों का परिवार चलता है Oxiinc से, पेट पलता है Oxiinc से। तो ये सच है। मैं पिछले वीडियो के लिए मैं फिर से एक बार माफ़ी चाहता हूं। बाकी जो भी Oxiinc के अंदर जो नया कुछ अपडेट होगा तो मैं अपने चैनल के माध्यम से ज़रूर आप तक पहुंचाता रहूंगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।